Hello friends, welcome to my channel Anvesha's creativity के सभी व्यूअर्स को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। माता रानी आप सभी के भंडार भरे और आप सभी की मनोकामनाएँ पूरी करे। जय माता दी। और आज का वीडियो क्या है? आज का वीडियो बहुत छोटा सा है, इसको आप ब्लॉग कहें या home decor से रिलेटेड कहें, लेकिन ये बहुत छोटा सा है, इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि पूरा इसको देखें। और वीडियो शुरू करने से मैं आप पहले मैं आपको एक रिमाइंडर देना चाहती हूँ, वो तो हमेशा ही देती हूँ मैं, कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और करने के बाद में उसके बराबर में जो बेल बटन है उसको जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे और आप उसको वीडियो को देख सके। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कि मैंने माता का मंदिर, mata ki chowki किस तरीके से लगाई है, क्योंकि आप में से काफी सारे लोगों ने, जिन्होंने भी मेरा होम टूर देखा है या किचन टूर देखा है, उनमें से काफी सारे लोगों ने मुझे बोला था कि किचन में आप मंदिर ना रखें, किचन से शिफ्ट कर दें। फिलहाल मैंने किचन में से अभी मंदिर तो शिफ्ट नहीं किया है, लेकिन हाँ, इस बार मैंने पहली बार मैंने mata ki chowki जो है वो किचन से बाहर लगाई है, तो वो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, आपके साथ में शेयर करना चाहती हूँ। तो इस वीडियो को देख करके अगर पसंद आए तो उस पर लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक मैरून कलर का कपड़ा बिछाया है, क्योंकि पहली माता जो होती हैं हमारी नवरात्र में वो होती हैं शैलपुत्री माता, तो उनको मैरून कलर बहुत पसंद है, तो इसलिए मैंने मैरून कलर का यहाँ पर chowki पर एक आसन लगाया है और उस पर मैंने माता को बिठाया है। ये देखिए, ये मेरी नौ नौ देवियां हैं और बराबर में बैठे हैं मेरे बाल गोपाल। ये देखिए आप, ये बाल गोपाल का श्रृंगार मैंने इस प्रकार किया है। और उसके बाद में मैंने आज की पूजा, आज नवरात्र का सेकंड डे है, तो मैंने आज की पूजा में, आज है ब्रह्मचारिणी माता का दिन, तो उनको मिश्री काफी पसंद है, तो मैंने आज मिश्री का भोग लगाया है और अंगूर का भोग लगाया है। साथ ही मैंने उनको फूल चढ़ाए हैं। वैसे ब्रह्मचारिणी माता को सफेद फूल बहुत पसंद हैं, लेकिन सफेद फूल मुझे मिले नहीं, तो फिर मैंने गुलाब और गेंदे के फूल उनको चढ़ाए हैं। साथ ही मैंने ये शिव परिवार रखा है, ये भोलेनाथ और गणपति जी रखे हैं, पार्वती माता साथ में बैठी हैं, तो ये रखे हैं। और माता को मैंने चुन्नी चढ़ाई है और इसके बराबर में ही ये देखिए, ये मैंने घट स्थापना की है। मुझे आम के पत्ते नहीं मिले, यूजुअली मैं हमेशा आम के पत्ते लगा करके ही करती हूँ, तो और घट स्थापना किस तरीके से करते हैं ये मैंने पिछले अपने नवरात्र के वीडियो में शेयर किया था, इसका लिंक मैं आपको आई बटन पर भी दे दूंगी, आप उसको चेक करके देख सकते हैं। मैंने कान्हा जी को भी, अपने कान्हा जी को भी मैंने जल रखा है और मिश्री रखी है। उनको तो मिश्री बहुत पसंद है, इसलिए मैंने उनको मिश्री रखी है। और उसमें तुलसी का पत्ता भी जरूर डालें, क्योंकि मैंने तुलसी का पत्ता डाला है। और कान्हा जी के भोग में कहा जाता है कि बिना तुलसी पत्ता के वो भोग स्वीकार नहीं करते हैं, तो इसलिए उसमें ज़रूर तुलसी पत्ता आप डालें। और ये मैंने माता का भोग लगाया है, शिव जी के लिए मैंने रखा है। और puja के लिए जो ज़रूरी सामग्री है वो मैंने इसमें रखी है। ये देखिए लौंग रखी है मैंने और ये मिश्री रखी है, साथ ही मैंने फूल, बताशे और इलायची, ड्राई फ्रूट्स भी रखे हैं, रौली, मौली और ये धूप, कपूर, ये सब रखा है। और यहाँ पर मैंने सजाया है गेंदे के फूल से। ये chowki को मैंने आज सजाया है गेंदे के फूल से। साथ ही यहाँ पर मैंने puja के लिए घंटी रखी है आरती करते टाइम। और ये मैंने तांबे की प्लेट में मैंने सजाया है। और धूप के लिए मैंने अलग से कटोरी लगाई है क्योंकि हमारी प्लेट खराब हो जाती है तो उसमें। और यहाँ पर मैंने अपना चिराग, मंदिर के साइड में ही मैंने एक अगरबत्ती लगाई है जिसकी अभी चल रही है धूप। और उसके साथ में ही आज मैंने हवन भी किया है, क्योंकि मैं नवरात्रों में पूरे नौ दिन तक माता की जोत जगाती हूँ। तो हम जो भी भेंट चढ़ाते हैं माता को, वो एक हवन के थ्रू चढ़ाते हैं। इस हवन में मैंने इस्तेमाल किया है जो हवन सामग्री होती है, धूप, कपूर, लौंग और जितना भी हम भोग लगाते हैं वो इसमें हम चढ़ाते हैं, तो वो मैंने किया है। और यहाँ पर है मेरे कान्हा जी का बेड, जो कि मैंने आपके साथ में शेयर किया था diy. ये वो बेड है, इस पर मैं कान्हा जी को सुलाती हूँ। और यहाँ पर है मेरी puja रिलेटेड सारी सामग्री, क्योंकि डेली डेली हम यहाँ पर puja करते हैं तो फिर easy रहता है यहाँ से पिक करना। और मंदिर को थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक लड़ी लगाई है। नवरात्र में लड़ी आप देख सकते हैं, अच्छी लगती है माता के मंदिर में लड़ियाँ या जगमग जगमग जोत जगी हुई जो होती है वो बहुत अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत पसंद है, इसलिए मैं हमेशा नवरात्र में, चाहे शारदीय नवरात्र हो या ये वाले नवरात्र हो चैत्र के, तो मैं इसमें ज़रूर लड़ियाँ लगा करके रखती हूँ। और इस आप बैग को देख रहे हैं, इस बैग के अंदर मेरी सारी जो ज़रूरी धार्मिक पुस्तकें होती हैं वो रखी हैं, जैसे आरती की किताब है, दुर्गा सप्तशती है, दुर्गा चालीसा का पाठ है या और भी जो भी है। तो नवरात्र में जो भी हम पाठ करते हैं उस पाठ की बुक्स रखी हैं मैंने, और वो इसलिए मैंने इसमें कवर में करके रखी हैं। ये भी एक मैंने खुद ही बनाया था, आप देख सकते हैं बहुत easy है, पॉकेट्स है, इसके अंदर ये रखी हैं सारी बुक्स। इससे क्या होता है कि ये बुक्स ना ख़राब नहीं होती हैं और आसानी से आप इसमें रखिए और इसी के अंदर रख दीजिए अपना पाठ करके, तो ये ख़राब नहीं होती, हमारी लॉन्ग टाइम तक चलती हैं। तो मैं हमेशा इसमें करके रखती हूँ। हाँ, एक बहुत ज़रूरी चीज़ कि जब भी पूजा आप करें एक साफ शुद्ध आसन पर बैठकर ही करें पूजा। तो मैंने पूजा के लिए यहाँ पर एक आसन लगाया है जो कि आप देख सकते हैं, ये जिस पर मैं बैठी हूँ। तो ये था मेरा एक छोटा सा व्लॉग, मेरा छोटा सा मंदिर ऑर्गेनाइजेशन जो मैंने नवरात्र में किया है। इस बार मैंने मंदिर कैसे सजाया है उसका एक छोटा सा वीडियो मैंने आपके साथ में शेयर किया था। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में। माता रानी आपकी सभी मनोकामना पूरी करें। जय माता दी।